AD SMARTclasses में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। मैं संदीप सर लेके आया हूँ मैथ का एक बेहतरीन टेस्ट सीरीज़ जिसमें नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन हैं और आपके जो एग्ज़ाम्स होने वाले हैं यूपी पुलिस और रेलवे एसआई और Bihar police, Delhi police, ssc gd, खासकर ssc के ऑल एग्ज़ाम्स एमटीएस के लिए। और ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए बिल्कुल फ्री है और adsmartclasses आप सभी दोस्तों को फ्री में टेस्ट सीरीज़ करा रहा है। जो ये एग्ज़ाम जितने भी होने वाले हैं इनके लिए बहुत बेनिफिट है। तो हम लोग बेटा देखते हैं, सबसे पहले नंबर सिस्टम के क्वेश्चन है कुछ। सबसे पहले आपसे कहा गया है इसमें अंतिम अंक कौन सा होगा, मतलब 1001 की पावर 2008 प्लस 2002 की अंतिम अंक कौन सा होगा। तो सबसे पहले बेटा ये देखो, एक का जो प्लेस वैल्यू है, एक की जो प्लेस वैल्यू है, एक की जो भी प्लेस वैल्यू है उसमें हम लोग क्या करेंगे, जो भी प्लेस वैल्यू उसका, उसकी पावर चाहे जितनी लिखी हो, उसकी पावर चाहे जितनी लिखी हो, उसका इकाई का अंक हमेशा एक ही आएगा, ठीक ना। तो बेटा इसकी पावर में एक लिखा है, ये 2001, इसकी पावर में चाहे जिससे भाग देंगे हमेशा एक ही आएगा। और फिर बेटा यहाँ से प्लस किया गया है, लास्ट वाला डिजिट ले लेंगे 2, तो इनको आपस में जोड़ देंगे तो हमारे पास आ जाएगा कितना, 3। तो अंतिम जो अंक हो जाएगा वो हमारे पास कौन सा हो जाएगा, ए। नंबर सिस्टम में आपको बताया गया है कि बेटा 0, 1 और ये 5 और ये 6, इनकी पावर चाहे जितनी हो, इनकी पावर चाहे जितनी हो, इनकी प्लेस वैल्यू वही आएगी जो इनका अंक है। जैसे 0 की पावर चाहे जितनी लिखी हो आपका 0 ही आएगा, 1 की पावर चाहे जितनी लिखी हो 1 ही आएगा, दो पाँच की पावर चाहे जितनी लिखी हो 5 ही आएगा, 6 की पावर चाहे जितनी लिखी हो 6 ही आएगा। तो इसमें जो राइट आंसर है हमारे पास 3 आ जाएगा। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। सात सौ उनतीस इंटू पाँच सौ बासठ प्लस एक सौ पचपन इकाई अंक क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे कहीं ना कहीं। इसमें बेटा देखो इसका मल्टीप्लिकेशन इसके साथ करा लीजिएगा। तो यहाँ पे हम लोग जब करेंगे तो नौ दूनी अठारह, और बेटा ये प्लस का चिन्ह लगा है, प्लस का चिन्ह लगा लीजिएगा। अब यहाँ पे ये दिया गया है 5, इसको जोड़ना है, मतलब हमें यूनिट प्लेस इकाई का अंक पता करना है। तो यूनिट प्लेस इकाई का अंक पता करने के लिए हमें क्या करना है, ये 8 और 5 जोड़ देंगे तो 13 हो जाएगा। 13 का मतलब इकाई अंक जो हमारे पास आएगा वो बेटा 3 आएगा, मतलब बी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट ऑप्शन है।
बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब बेटा यहाँ पे देखो एक सीरीज दी गई है नौ प्लस सोलह प्लस पच्चीस प्लस छत्तीस प्लस डैश डैश करके सौ के जोड़ का मान क्या होगा यह बताइए। तो इसको क्वेश्चन को करने के लिए आपको यहाँ पे देखो एक चीज़ दिख रही होगी बेटा, ये नौ लिखा गया है, ये सोलह लिखा गया है, ये पच्चीस लिखा गया है, ये हमारे पास छत्तीस लिखा गया है, डैश डैश करके आगे सौ लिखा गया है। तो नंबर सिस्टम में आपको एक चीज़ बताई गई है बेटा कि यहाँ पे वर्ग का ये सीरीज में दी गई, वर्ग के रूप में ये सीरीज दी गई है। तो सबसे पहले देखो तीन का वर्ग होता है बेटा नौ, चार का वर्ग होता है सोलह, ये पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, डेढ़ डैश के यहाँ तक ये टेन का वर्ग होता है सौ। तो बेटा यहाँ से क्या करना है इसको सबसे पहले आप देख लीजिएगा, यहाँ से हमें इसका जो फार्मूला होता है एन एन प्लस वन और टू एन प्लस वन अपान में सिक्स, इस फार्मूले से इस सीरीज को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, तो सबसे पहले यहाँ से देखिएगा हम लोग लास्ट तक निकालते हैं एक से लगा के दस तक, ये यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह, यहाँ पे बेटा आ जाएगा इक्कीस और ये बेटा सिक्स। अब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, ये तीन से काटेंगे, तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, ये बेटा यहाँ से काटेंगे तो पाँच आ जाएगा, इसका गुणा कराएंगे ग्यारह पच्चीस पचपन, पचपन का गुणा यहाँ से कराएंगे तो बेटा सात में, जब सात बना पैंतीस, सात बना पैंतीस, तीन अड़तीस। ये बेटा यहाँ जो निकल के आया है वो एक से लगा के दस तक दिया गया है। कितना निकाले हैं, एक से लगा के दस तक। हमारे पास ये बेटा एक स्क्वायर प्लस दो स्क्वायर, ये अभी सीरीज में कम है, सीरीज में कम है। तो बेटा एक का स्क्वायर एक होता है, दो का कितना होता है चार, इनको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पाँच, पाँच आप इसमें माइनस कर सकते हैं तो हमारे पास जो राइट आंसर आएगा वो तीन सौ अस्सी। तो तीन सौ अस्सी आपके पास जो बी नंबर में है वो बिल्कुल राइट आंसर है। तो हमारे पास बेटा किस में आ जाएगा, बी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब बेटा देखो अगले सीरीज जो क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसमें भी सीरीज का एक क्वेश्चन आ गया है। अब बेटा यहाँ से देखो वन की one plus two plus three plus dash dash करके टेन बराबर करके पचपन दिया गया है। तो आपसे पूछा गया है ग्यारह प्लस बारह प्लस तेरह प्लस डैश डैश करके बीस का मान क्या होगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको एक छोटा सा तरीका हम बताते हैं, उससे आप लगा लिया करें, आप बहुत कम समय में इसको सीरीज को सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखो बेटा इसमें क्या करना है आपको, ये जो प्रथम संख्या और अंतिम संख्या है इनको जोड़ दीजिएगा। प्रथम संख्या और अंतिम संख्या आप इसको जोड़ दीजिएगा। क्या करना है बेटा? प्रथम संख्या और अंतिम संख्या आप जोड़ दीजिएगा। और बेटा जितने पद दिए गए हो, मतलब एक से लगा के बीस तक आपके जो पद होंगे वो कितने होंगे? दस पद होंगे। कितने पद होंगे? दस पद होंगे। और अपान में बेटा टू कर दें तो इसको जोड़ेंगे तो हमारे पास इक्कीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा बेटा? इकतीस हो जाएगा। इकतीस हो जाएगा। अब यहाँ से बेटा इसको काटेंगे हम लोग, इसका गुणा आपस में करा देंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच है पंद्रह। ये सीरीज निकल के यहाँ से एक सौ पचपन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी बेटा? एक सौ पचपन आ जाएगी। तो हमारे पास ए नंबर जो इसका है वो राइट ऑप्शन है। इसमें क्या करना था बेटा? प्रथम पद प्लस अंतिम पद अपान में जितने पदों की संख्या है उतना लिखना था, इसके बाद में टू लिखना था। तो बस प्रथम पद प्लस अंतिम पद हमने जोड़ दिया, इकतीस आ गया। यहाँ से एक ग्यारह से लगा के बीस तक जो हमारे पास पद बने वो कितने बनेंगे? दस अपान में टू, जो योग आ जाएगा वो एक सौ पचपन आ जाएगा। ठीक ना बेटा? ठीक। अब बेटा यहाँ पे देखो एक दिया गया है, ये इकाई अंक निकालना है स्थान। ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना है, जब किसी की पावर बेटा सेम सेम दी गई हो, किसी की पावर सेम सेम, तो उसमें एक बार आप पावर में उसको निकाल लीजिएगा। जैसे यहाँ पे दी गई है उन्नीस सौ निन्यानवे, इसमें भी पावर दी गई है उन्नीस सौ निन्यानवे, इसमें भी पावर दी गई है उन्नीस सौ निन्यानवे, इसमें भी पावर दी गई है। आप देखो सिंपल सी बात यह है बेटा, यहाँ पे क्या करना था, एक बार हमने पावर में चार से भाग देना है। कितने से भाग देना है? हमेशा पावर में चार से भाग देना है। अब पावर में चार से भाग क्यों देना है ये आप लोगों को पता है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। जैसे बेटा यहाँ से टू की पावर वन और टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव, टू की पावर सिक्स और टू की पावर सेवन। अब बेटा देखो इसका जो आ जाएगा टू आ जाएगा, इसका बेटा आ जाएगा फोर आ जाएगा, इसका जो आ जाएगा वो आठ आ जाएगा, इसका बेटा आ जाएगा सोलह। ये बेटा जब करेंगे तो बत्तीस हो जाएगा, इसका करेंगे तो चौंसठ हो जाएगा, इसका जब करेंगे तो बेटा एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। ऐसे ही बढ़ते क्रम में बढ़ते चले जाएंगे, बढ़ते क्रम में जाएंगे। तो इस सीरीज में आपको एक कॉमन सी बात दिख रही होगी, एक कॉमन सी बात दिख रही होगी क्या कि बेटा हमने देखा यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे आठ है और यहाँ पे छः है। इस चार के पावर के बाद में, इस चार के पावर के बाद में हमारे पास अंक देखो फिर रिपीट होने लगे, ये जैसे दो आ गया, ये चार आ गया, ये आठ आ गया, इसका डबल करेंगे तो बेटा कितना हो जाएगा, फिर वो फिर उतना ही आ जाएगा, यहाँ से सोलह हो जाएगा तो छः आ जाएगा, मतलब इसका करेंगे दो सौ छप्पन हो जाएगा। तो बेटा देखो ये पावर फिर रिपीट होने लगी, तो इसलिए हम लोग इसको चार से भाग देते हैं कि चार के बाद पावर रिपीट होने लगती है। सबसे पहली बात, किसी ने बताया होगा, किसी ने नहीं बताया होगा, लेकिन आप अक्सर ये पूछ लेते हैं कि सर जी चार से ही क्यों भाग देते हैं, तो बेटा हम लोग इसीलिए भाग देते हैं कि ये पावर यहाँ से रिपीट होने लगती है, चार के पावर के बाद में जो भी पावर आती है वो हमेशा रिपीट होने लगती है। तो बेटा इसमें चार से भाग देंगे, चार चौको सोलह, यहाँ तीन बचा, फिर बेटा चार नौ छत्तीस, फिर आगे आपका यहाँ से जब करेंगे ये यहाँ से जब भाग देंगे चार, ये चार चौको सोलह, ये बेटा यहाँ से बचेगा हमारे पास तीन, फिर चार नौ छत्तीस, फिर बेटा यहाँ से तीन बचेगा, मतलब इसकी पावर में लास्ट में जो बचेगा वो कितना बचेगा, तीन, मतलब जो रिमाइंडर बचेगा चार से भाग देने के बाद में उसी को पावर लिखते हैं हम लोग। तो बेटा ये सेवन की पावर हमने कितना लिखा, तीन, प्लस एक की पावर में चाहे जितना लिखा हो, एक की पावर में बेटा जितना भी लिखा हो वो रिमाइंडर में शेष जो पावर लिखी होगी वो पावर में चाहे एक की पावर में जो भी लिखा हो वो हमेशा एक ही आएगा। तो बेटा यहाँ पे एक आ जाएगा, इसमें भी बेटा ये प्लस का चिन्ह बना है, प्लस का चिन्ह बना लेंगे और इसमें भी तीन आ जाएगा, ठीक। अब बेटा यहाँ पे देखो इसका जब हम लोग ये लिखेंगे इसमें तो ये बेटा लिखा गया है seven into seven into seven, मतलब ये लिखा गया है तीन सौ तैतालीस प्लस वन, फिर बेटा प्लस का करेंगे तीन सौ तैतालीस। अब बेटा हमारे पास इसको क्या करेंगे, जोड़ना है, ये जोड़ लिएगा, लास्ट वाला डिजिट ही जोड़ना है, लास्ट वाला ही अंक जोड़ना है, तीन एक चार और चार तीन सात, मतलब जो इसका आंसर आ जाएगा वो कौन सा आ जाएगा बेटा, सेवन आ जाएगा। और आपको ये अंक विशेष ध्यान देने हैं कि आपके पास जीरो आ जाए, एक आ जाए, पाँच आ जाए, छः आ जाए, इनकी पावर चाहे जितनी लिखी हो बेटा हमेशा इनकी डिजिट सेम रहती है, ठीक। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब बेटा यहाँ से देखो एक हमारे पास ये सरलीकरण का एक क्वेश्चन दे दिया गया है, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग इसको सॉल्व करेंगे बेटा। यहाँ से ये लिखा गया है दो सौ इक्यावन की पावर अट्ठानवे प्लस इक्कीस की पावर उनतीस प्लस <coughs> सात सौ पाँच की पावर पैंतीस। ये बेटा यहाँ से ये छोटा कोष्टक और मझला कोष्टक लगा है। तो बेटा इतनी संख्या जो माइनस वाली है वो लोग हम लोग अलग कर देंगे। ये बेटा लिखा गया है सौ प्लस यहाँ पे ये एक माइनस का चिन्ह बना है। ये आपका इधर जब यहाँ से करेंगे सोलह की पावर चौंसठ, ये सोलह की पावर चार। तो बेटा इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक, ये बेटा इकाई में एक आ जाएगा, इसमें एक आ जाएगा, ये आपका एक पाँच आ जाएगा, एक अंक अभी कहीं दिख रहा है नौ, एक लास्ट वाला डिजिट और लेना है ये वाला, यहाँ पे ये नौ आ जाए। इनको बेटा आपस में जोड़ लीजिएगा और माइनस बारह, ये बेटा करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास कितना हो जाएगा यहाँ पे एक प्लस एक, यहाँ से एक एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, इसको फिर से लिख देते हैं। यहाँ पे पहले देखो बेटा इसकी पावर चाहे जितनी हो एक ही आएगा तो एक प्लस का लिखिएगा, इसकी पावर में चाहे जो भी लिखा हो एक प्लस का लिखना है। फिर बेटा पाँच की पावर चाहे जितनी लिखी हो पाँच लिखना है, लास्ट में जो डिजिट इसका ये ले लेना है अंक, ये नौ लिखना है। और यहाँ पे बेटा ये जब करेंगे तो छः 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 बारह हो जाएगा। ये बेटा एक हो जाएगा हमारे पास दो और ये हो जाएगा सात और सात नौ सोलह हो जाएंगे। सोलह में से जब बारह जाएगा तो हमारे पास चार बचेगा, तो हमारा राइट ऑप्शन कौन सा है, चार नंबर। ठीक, इतनी बात बेटा समझ पाए। अब बेटा हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ठीक, अब बेटा यहाँ पे एक क्वेश्चन ये दिया है, गुणनफल में इक्कीस सौ तिरपन की पावर एक सौ सड़सठ में इकाई अंक क्या होगा। तो बेटा यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग, हमें लास्ट वाले डिजिट से मतलब है, लास्ट वाले अंक से मतलब है। और बाकी देखते हैं पावर में क्या चढ़ा है एक सौ सड़सठ, उसमें चार से भाग देना है। तो बेटा यहाँ पे चार से भाग देंगे तो चार चौको सोलह, चार एकम चार, मतलब तीन की पावर हमारे पास जो बचेगा वो तीन बचेगा। इसका मतलब ये है बेटा, ये वाला अंक लिखा गया है तीन इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन, तीन त्रिका नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस में बेटा इकाई हमको जो दिख रहा है वो सेवन दिख रहा है। कौन सा दिख रहा है? सेवन दिख रहा है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो सेवन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सेवन। अब बेटा देखो ये एक क्वेश्चन और दे दिया गया है, इसमें एक सौ चौंतीस की पावर चौरानवे प्लस एक दो सौ चौंतीस की पावर पंचानवे में इकाई अंक क्या होगा। सबसे पहले बेटा हमें क्या करना है, लास्ट वाला डिजिट देखना है। क्या देखना है? लास्ट वाला डिजिट और उसकी पावर कितनी चढ़ी है ये देखना है। तो सबसे पहले लास्ट में हमारे पास चार है, प्लस का चिन्ह लगा है, प्लस का चिन्ह लगा लेंगे। इस पावर में चार से भाग देंगे, चार दूनी आठ, फिर बेटा चार तें बारह, मतलब इसकी पावर को दो लिखेंगे क्योंकि रिमाइंडर में कितना बच रहा है बेटा, दो बच रहा है, तो इसलिए दो लिखेंगे। फिर बेटा यहाँ प्लस का चिन्ह लगा है, ये लास्ट में चार लिखा है, चार लिखेंगे। फिर बेटा इसमें चार से भाग देंगे इसमें, तो हमारे पास चार दूनी आठ, फिर बचा कितना आगे पंद्रह हो जाएगा, चार तय बारह, इसकी पावर में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ये बेटा लिखा गया है चार इंटू चार, मतलब चार चौको सोलह, प्लस का चिन्ह लगा है बेटा, ये लिखा गया है चार इंटू चार इंटू चार, इसका मतलब होता है चौंसठ। इसको बेटा जोड़ देंगे तो हमारे पास दस आ जाएगा। दस का मतलब हमारे पास जो लास्ट वाला अंक आएगा वो बेटा जीरो आ जाएगा। तो हमारे पास जो ऑप्शन सही है वो ए नंबर सही है। कौन सा सही है बेटा? ए नंबर सही है। ठीक, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आप देखो बेटा ये क्वेश्चन आपको ssc gd में, पुलिस में और आरपीएफ में ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिलते रहेंगे, खासकर एमटीएस में भी आ जाते हैं। और इसमें देखो बहुत आसान तरीके से हम लोग इसको करते हैं। सबसे पहले देखो बेटा यहाँ पे हमारे पास एक चिड़ियाघर में चूहे तथा कबूतर हैं। यदि कुल सिरों की संख्या हमारे पास नब्बे है तथा पैरों की संख्या दो सौ चौबीस है तो कबूतरों की संख्या बतानी है। ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए बेटा हम लोग बिल्कुल कम समय में, बहुत ही कम समय में, और इसके तो तीन चार पांच तरीके हैं जो इसको लगाने के हैं। एलिगेशन मेथड से भी लगा सकते हो, और जो चीज़ पूछी जाए उसमें आप बहुत कम समय में आप कैसे सॉल्व करेंगे ये देखिएगा। सबसे पहले बेटा सिर हमारे पास दिए गए हैं, नब्बे। सिर हमारे पास नब्बे दिए गए हैं। पैर हमारे पास बेटा दिए गए हैं 224। समझने वाली बात यह है कि बेटा सिर चाहे चूहा हो और चाहे कबूतर हो, सबका एक ही होता है ना। पैर चूहे के चार होते हैं और कबूतर के दो होते हैं, इतना चीज समझना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है बेटा, ये जो सिर दिए गए हैं, ये जो सिर दिए गए हैं, इनमें क्या करना है, हमेशा चार से गुणा करिएगा। किससे गुणा करिएगा? चार से गुणा करिएगा। किससे करना है? चार से गुणा करना है। तो ये बेटा हमारे पास आ जाएगा नौ चौक छत्तीस। अब बेटा जितने पैर दिए गए हों, जितने पैर आपके दिए गए हों, उन पैरों को इसमें लेस कर लीजिएगा। उन पैरों को आप लेस कर देंगे। तो बेटा पैर हमारे पास 224 दिए गए हैं, यहाँ 10 हो जाएगा, 10 में 4 जाएगा तो 6 बचेगा। यहाँ पे आपका 5 हो जाएगा, 5 में से आपका 2 जाएगा, 3 बचेगा। यहाँ पे बेटा हमारे पास 1 बचेगा। अब बेटा देखो यहाँ से हमारे पास आया कितना, 136। हमसे किसको पूछा गया है, कबूतरों की संख्या पूछी गई है। तो कबूतरों की संख्या इसमें क्या करना है बेटा, हमेशा दो से भाग देना है। ये करने के बाद में हमेशा कितने से भाग देना है, दो से। तो बेटा यहाँ से जब दो से भाग देंगे तो छः दूनी बारह, आठ दूनी सोलह, ये जो आ जाएंगे हमारे पास कबूतर, कबूतरों की संख्या आ जाएगी। कितनी आ जाएगी बेटा, अड़सठ आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, अड़सठ आ जाएगी। तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन सही है, कौन सा सही है? इसी में बेटा आपके पास चार पैर वाला पूछ लेता है, तो आप क्या करेंगे, ये जो कबूतर हैं इनसे घटा लीजिएगा, आपके पास चार पैर वाले निकल आएंगे। बहुत आसान है। ठीक, बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब बेटा देखो बिल्कुल सेम क्वेश्चन आपके पास आ गया और आप लोग लगा भी सकते हैं अगर आपने समझा होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है। किसी व्यक्ति के पास कुछ मुर्गियां तथा कुछ गायें हैं जिनके इनके सिरों की संख्या 140 है तथा मस्तिष्कों की संख्या है 48, तो मुर्गियों की संख्या बतानी है। बेटा बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, अगर आप इसको लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। आंसर आप लोगों का आना चालू हो गया होगा। अब देखिएगा, सबसे पहले हमें करना क्या है बेटा, हमारे पास जो सिर दिए गए हैं, जो सिर दिए गए हैं वो 48 दिए गए हैं। पैर जो दिए गए हैं वो कितने दिए गए हैं बेटा, 140 दिए गए हैं।
अभी हमने आपसे बताया था कि बेटा हमेशा क्या करना है, सिरों में चार का गुणा करना है। किसका गुणा करना है? सिरों में चार का गुणा करना है। तो बेटा ये 48 दिए गए हैं, इसमें से चार का गुणा कराइएगा। चरवट बत्तीस, चार चौको सोलह, सोलह तीन कितने होते हैं? उन्नीस। अब बेटा जितने पैर आपके दिए गए थे वो पैर इसमें से घटा लीजिएगा। क्या करना है, वो पैर आपको इसमें से घटाने हैं। तो यहाँ दो आ जाएगा बेटा, यहाँ पे आपका पाँच आ जाएगा। अब बेटा इसमें हमेशा कितने से भाग देना है? दो से। दो से भाग देंगे तो बेटा दो दूनी चार और दो छंग बारह। ये जो हमारे पास हमेशा आएंगे कौन से आएंगे बेटा? दो पैर वाले आएंगे। हमेशा कितने पैर वाले आएंगे? दो पैर वाले। दो पैर वाले हमारे पास क्या हो जाएंगे? मुर्गियां हमारे पास दो पैर वाले, ये मुर्गियां की संख्या आ जाएगी। अगर आपसे इसमें गायों की संख्या पूछता है तो ये मुर्गियों की संख्या से इसमें घटा सकते हैं, तो आप चार पैर वाले भी निकाल सकते हैं। तो बेटा हमारे पास 26 मुर्गियां आ जाएंगी। तो हमारे पास जो ऑप्शन है वो कौन सा ऑप्शन सही है? ए नंबर सही है। कितना नंबर? 26। ठीक, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। अब देखो बेटा, अगर आपने मेरी कल की एक टेस्ट सीरीज देखी होगी तो इस टाइप का एक क्वेश्चन आया होगा। तो आपके पास अगर समय है तो इसको लगा सकते हैं। देखो यहाँ पे दिया गया है हमारे पास जीरो, दो, तीन, छः और सेवन। इसमें कहा गया है कि अंकों से बनी संख्या पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा छोटी से छोटी संख्या के बीच का अंतर कितना होगा। तो सबसे पहले ये जो अंक दिए गए हैं, ये जो अंक दिए गए हैं इनमें बड़ी से बड़ी संख्या बनानी है, मतलब बड़े अंक से छोटे अंक की तरफ बढ़ते चले जाना है, बड़े अंक से छोटे अंक की तरफ। तो बड़ी से बड़ी जो संख्या होगी हमारे पास, बड़ी से बड़ी संख्या होगी वो बेटा हो जाएगी seven six three two zero. अब बेटा फिर कहा गया है इसमें छोटी से छोटी इसी अंकों से बनानी है, इसी अंकों से क्या करना है, छोटी से छोटी संख्या बनानी है। <coughs> तो छोटी से छोटी संख्या छोटी से छोटी संख्या बनानी है। अब छोटी से छोटी संख्या हम लोग ज़ीरो, दो, तीन, छः, सात अगर लिखते हैं तो बेटा हमारे पास ये गलत हो जाएगा। गलत कैसे हो जाएगा? हमसे कहा गया है कि पाँच अंकों की संख्या चाहिए। अगर हमने ज़ीरो को आगे लिख दिया तो बेटा ये संख्या हमारे पास चार अंकों की रह जाएगी। कितने अंकों की रह जाएगी? चार अंकों की। तो ऐसी गलती आप लोग मत करिएगा, नहीं तो वहाँ पे आपके पास तुरंत गलत वाला भी ऑप्शन रखा होगा तो फिर आप गलती कर देंगे। तो सबसे पहले क्या करना है बेटा, यहाँ पे दो लिखिएगा, यहाँ पे ज़ीरो। अब ये देखो बेटा, पाँच अंकों की संख्या है और इससे छोटी संख्या इन अंकों से नहीं बनाई जा सकती है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे बेटा बीस, तीन सौ, ये इसका बेटा अंतर निकालना था, बस डिफरेंस पूछा गया था। यहाँ दस हो जाएगा तो तीन आ जाएगा, यहाँ पे बेटा ग्यारह हो जाएगा पाँच आ जाएगा, यहाँ पे बेटा हमारे पास यहाँ पे यहाँ पे आपका बारह हो जाएगा, बारह में से ये जाएगा तीन जाएगा तो नौ आ जाएगा, यहाँ पे पाँच आ जाएगा, यहाँ पे पाँच आ जाएगा। पचपन हज़ार नौ सौ तिरपन जिसमें है वो कौन सा ऑप्शन सही है? ये आपका बी नंबर सही है। कौन सा सही है बेटा? बी नंबर। तो आप लोग समझ पा रहे हैं बेटा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखो, जब किसी संख्या को छप्पन से भाग देते हैं तो शेष उनतीस प्राप्त होता है। यदि संख्या को आठ से भाग दें तो शेष क्या प्राप्त होता है? मान लो बेटा यहाँ कोई संख्या है एक्स है, इसको हमने छप्पन से भाग दिया, कितने से भाग दिया? छप्पन से भाग दिया, तो मेरे पास जो शेष प्राप्त हो रहा है वो बेटा कितना? उनतीस प्राप्त हो रहा है, उनतीस प्राप्त हो रहा है। अब बेटा कह रहा है इसी एक्स को अगर हम लोग आठ से भाग दें तो हम लोग क्या करते हैं बेटा, जैसे मान लो छप्पन में अगर इससे भाग दिया जा रहा है एक्स की वैल्यू, जो शेष बच रहा है ये आठ है, आठ से संख्या छोटी है तो हम इसमें भाग दे सकते हैं डायरेक्ट। तो ये डायरेक्ट भाग देने के लिए आठ त्रिक चौबीस होगा, जो शेष बचेगा वो बेटा कितना बचेगा? पाँच बचेगा। आप लोग अगर वैसे नहीं भाग दे सकते हैं तो ऐसे भाग दे दिया करें। ये वाला जो शेष पूछ रहा है यही बताना था, ठीक ना। तो बेटा आपका जो ऑप्शन बचे है सही वो बी नंबर सही है, मतलब कितना बचेगा? पाँच बचेगा।
बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे कहीं ना कहीं। और इस क्वेश्चन को करने के लिए बहुत ही आसान तरीका आपको हम बताते हैं। ऐसे जब भी क्वेश्चन आपको मिल जाए तो ऊपर वाली संख्या का क्या ले लेते हैं, इनका इनका जो पावर लिखी है बेटा, ये जो पावर लिखी है, इस पावर का क्या ले लें हम लोग, मासा ले लें। क्या ले लें, मासा ले लें। तो बेटा यहाँ से जब इसका मासा ले लेंगे तो 10 मासा आ जाएगा, मतलब इसको हम लोग 10 से डिवाइड करें, इसको 10 से डिवाइड करें, इसको 10 से डिवाइड करें, इसको 10 से डिवाइड करें, तो ये बचेगा 2 की पावर बेटा 5 बचेगा, 3 की पावर 4 बचेगा और बेटा 4 की पावर 3 बचेगा और 5 की पावर 2 बचेगा। ठीक, हमने क्या किया, इनका एच सी एफ ले लिया, एच सी एफ हमारे पास 10 आया, हमने डिवाइड कर दिया, अब ये पावर बची। हमसे पूछ रहा है बड़ी संख्या कौन सी होगी, तो बेटा ये लिखा गया है हमारे पास, मतलब two into two into two into two into two into two, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, मतलब यहाँ पे बत्तीस आना चाहिए। कितना आना चाहिए, बत्तीस आना चाहिए। ये बेटा लिखा गया है तीन इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन, चार बार लिखा गया है, मतलब लिखा गया है चार इंटू चार इंटू चार इंटू चार, चार चौको सोलह चौको चौंसठ चौंसठ, ये चौंसठ का फिर चार से गुणा कराएंगे, चार चौको सोलह, ये हो जाएगा दो सौ छप्पन। बेटा इसकी पावर में आ जाएगा कितना, दो सौ छप्पन। <coughs> अब बेटा इसमें जो लिखा गया है चार की पावर तीन, मतलब चार इंटू चार इंटू चार, ये इसमें बेटा एक चीज़ और, ये हमने चार का निकाल दिया है, आपको तीन का निकालना था, मतलब तीन की पावर ऐसे करके लिखेंगे चार बार, ये अभी चार की पावर तीन बार लिखा गया है। ठीक है बेटा, तो ये तुम्हारा तीन त्रिका नौ, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस त्रिका इक्यासी, यहाँ पे इक्यासी आना चाहिए। अब बेटा यहाँ पे जो लिखा गया है ये चार चौको सोलह चौको चौंसठ, यहाँ पे चौंसठ लिखना चाहिए, यहाँ पे आ जाएगा पच्चीस। अब बेटा आप देख पा रहे हैं, अब बेटा इसमें आप देख पा रहे हैं कि संख्या कौन सी बड़ी दिख रही है, तो हमको तो ये संख्या बड़ी दिख रही है, ये वाली जो तीन की पावर चार है, मतलब ये हमारे पास तीन की पावर चालीस, ये संख्या आपको बड़ी दिख रही ना, इसमें इक्यासी है, ये बत्तीस है, ये चौंसठ है, ये पच्चीस है, तो ये वाला आपका आंसर सही है ना। तो ये वाला आंसर सही का मतलब आपके पास बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, बिल्कुल राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ।
अब बेटा यहाँ पे देखो, यदि चौवन बत्तीस स्टार सेवन नाइन से विभाजित है तो स्टार का जो अंक होगा वो क्या होगा? यहाँ पे बेटा लिखा गया है चौवन लिखा गया है, बत्तीस लिखा गया है, स्टार लिखा गया है, सेवन लिखा गया है, नौ। जो बेटा नौ का डिविलिटी का नियम है, मतलब सभी संख्याओं का योग अगर नौ से डिवाइड हो रहा है तो वो संख्या नौ से डिवाइड हो जाएगी, ये आपको मालूम होगा। और इसमें आपको कम समय में करने के लिए क्या करना होगा, सभी संख्याओं को जोड़े ना, जहाँ से नौ से कटता दिख जाए आप काट सकते हैं। जैसे आप यहाँ से इसको ये पाँच दो और सात काट सकते हैं, नौ हो जाएगा, ये अंक काट सकते हैं, पाँच चार काट सकते हैं, नौ हो जाएगा। अब तीन बचा, तीन में कौन सी संख्या जोड़ दें कि नौ से संख्या वो कट जाए, मतलब तीन में अगर छः जोड़ देंगे तो हमारे पास नौ हो जाएगा, वो संख्या कट जाएगी। तो बेटा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, कौन सा? छः। एक चीज इसमें सही है कि सब अपने हाथ में है। तो इसमें बेटा कौन सा ऑप्शन सही है, नौ सही है। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखो बेटा ये क्वेश्चन आपको बहुत ही आसान क्वेश्चन तरीके से लग जाएगा और ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा बेटा, एक विद्यार्थी ने जितने सवाल सही हल किए उसके दोगुना उसने गलत हल किए। यदि उसने 48 सवालों को हल किया हो तो विद्यार्थी द्वारा सही प्रश्नों के संख्या कितनी होगी। सबसे पहले देखो बेटा, हमारे पास जो कुल संख्या है वो कितनी है, प्रश्नों की संख्या 48 है। कितनी है प्रश्नों की संख्या? 48 है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे 48 प्रश्न है कुल, इसमें से बेटा देखो सही सही वाले एक तरफ लिखेंगे, गलत। देखो उसने कहा है कि जितने उसने सही हल किए उससे दुगने उसने गलत किए, मतलब एक अगर वो सही कर रहा है तो दो सवाल गलत कर रहा है, एक सही कर रहा है तो दो सवाल उसने गलत हल किए। तो बेटा हमारे पास जो पूछा गया है वो सही वाले पूछे हैं, तो हमारे पास जो कुल प्रश्नों की संख्या है वो 48 है। जिसको पूछा जाए इसको इसी रेशियो में कन्वर्ट कर सकते हैं।
जो पूछा जाए उसको ऊपर लिखें। इनका अनुपातिक योग हमेशा बेटा नीचे रखा जाता है। ये बेटा कट जाएगा, तीन एकम तीन, तिछा अठारह, यहाँ से इसका गुणा कराएंगे। सोलह प्रश्न उसने सही किए हैं। कितने सही किए हैं? सोलह प्रश्न। आपका डी नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक, अब बेटा बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किसी संख्या के दो बटा पाँच का एक तिहाई का तीन बटा सात पंद्रह है तो उस संख्या का चालीस परसेंट क्या होगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यूपी पुलिस में ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं, रेलवे में आते रहते हैं, और ख़ासकर आप जितने एग्ज़ाम देने जा रहे हैं अभी जो लेटेस्ट में लगे हैं, इन क्वेश्चनों में ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिलते रहेंगे, और SSC एमटीएस में ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक है। सबसे पहले बेटा यहाँ से देख लो संख्या कितनी है, x। इसमें बेटा ये बेटा हमारे पास दो बटा पाँच का का मतलब होता है हमेशा का ऑफ कभी भी आपको दिख जाए तो इनटू होता है, मतलब मल्टीप्लिकेशन होता है। बेटा यहाँ पे <coughs> एक बटा एक तिहाई का तीन बटा सात ये इतना है। ठीक, अब बेटा हम लोग इसमें देखिए काटेंगे, ये संख्या हमारे पास इससे कट जाएगी। ये संख्या में बेटा जब हम लोग इसको गुणा करेंगे इसका, ये हमारे पास सात बना पैंतीस, पैंतीस का गुणा हम लोग पंद्रह में करा दें, ये बेटा पंद्रह पच्चे कितना होता है पचहत्तर, और ये पंद्रह तय पैंतालीस, और पैंतालीस और सात आपका कितना हो जाएगा यहाँ से अब बावन हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास इतना आ जाएगा, बटे में टू आ जाएगा। आपको क्या करना है, इसका चालीस परसेंट निकालना है बटे टू। परसेंट में जाना है ना, एक यहाँ से जीरो लगा देना है, सही सही है ना सब, ठीक, कोई समस्या नहीं। परसेंट में जाएंगे, यहाँ से परसेंट में बता देंगे बस, है ना। फ़ोन ये बाद में पिक कर देते हैं, बैंक वाले का था। तो बेटा हम लोग तो हम लोग इसका बेटा परसेंट चालीस परसेंट का मतलब ये होता है इसके बटे में सौ चला जाएगा। अब बेटा ये आप काट सकते हैं इसको यहाँ से, या ज़ीरो से ज़ीरो काट सकते हैं, या बीस दूना चालीस, बीस पंचे सौ। अब बेटा हमारे पास जो आ जाएगा यहाँ से इसका गुणा इसमें करा दीजिएगा, पाँच दूनी दस, दो दूनी चार एक पाँच, पाँच दूनी दस, और यहाँ पे ये दस और होगा, ये ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, मतलब एक सौ पाँच आना चाहिए। कितना आना चाहिए उसका? एक सौ पाँच, जो हमारा राइट आंसर कौन सा है? ए नंबर। कौन सा है? ए नंबर। तो बेटा इतनी बात आप लोगों को समझ में आई। जब किसी संख्या को 121 से विभाजित किया जाता है तो शेष 25 आता है, या दूसरी संख्या को 11 से विभाजित किया जाए तो शेष क्या आएगा? तो बेटा इसमें क्या करना है, मान लो संख्या x है, इसमें 121 से विभाजित किया जा रहा है तो हमारे पास शेष कितना आ रहा है? 25। अब बेटा x को अगर हम 11 से डिवाइड करें, मतलब यहाँ पे संख्या x को अगर हम 11 से डिवाइड करें तो इनके बीच में ये जो संख्या 25 है ये बेटा इससे संख्या बड़ी है, तो हम क्या करते हैं इसी संख्या से आप भाग दे दीजिएगा। तो बेटा 25 से जब 11 से भाग देंगे तो 11 दूनी 22, 22 का मतलब 3 बचेगा यहाँ पे, जो ऑप्शन में हमारे पास डी नंबर सही है। ऐसे क्वेश्चनों को बहुत आसानी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। किसी संख्या को सात कॉमा चार से उत्तीर्ण भाग देने पर क्रमशः ए दो एक प्राप्त होते हैं, यदि संख्या को 28 से भाग दिया जाए तो शेष क्या प्राप्त होगा? बेटा ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए बहुत आसान तरीका है और आप समझने की कोशिश करें। सबसे पहले देखो किसी संख्या से भाग देते हैं, जैसे चार से भाग देते हैं, सात से भाग देते हैं, जो रिमाइंडर बचता है बेटा वो नीचे ही तो बचता है ना। जैसे हमने ऐसे करके भाग दिया और यहाँ पे जो शेष बचेगा वो नीचे ही तो बचेगा ना, तो वही कहा गया है कि शेष क्रमशः दो और एक बचता है, तो हमने क्रमशः यहाँ पे लिख लिया दो एक। ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए हम आपको एक बेहतरीन ट्रिक बता रहे हैं जिसमें आप तुरंत नैनो सेकेंड में अगर आप सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले इधर के तरफ चलेंगे तो प्लस का चिन्ह बनाइएगा, ठीक। तो बेटा इसको जब हम जोड़ेंगे तो ये जोड़ने पे आठ हो जाएगा और फिर सवाल को इस तरफ सॉल्व करेंगे तो ये इसका इसमें गुणा कराते चलिएगा। तो आठ चौक कितना होता है? बत्तीस, ये वाला जब इधर आएंगे तो बेटा ये प्लस का चिन्ह बन जाएगा, यहाँ से हो जाएगा कितना चौंतीस। अब बेटा चौंतीस को ये संख्या हमारे पास x का मान निकल के आ गया, मतलब जो संख्या थी वो निकल के आ जाएगा, मतलब आप इसको n के फॉर्म में रख सकते हैं। पहले पीछे से सॉल्व करेंगे, प्लस का करेंगे, इधर जाएंगे तो गुणा करेंगे, फिर आएंगे तो प्लस, ये संख्या बढ़ती चली जाए कोई दिक्कत नहीं, आप n के फॉर्म में करते रहना, ठीक। अब बेटा यहाँ से इसको कहा गया अट्ठाईस से भाग दिया जाए <coughs> तो अट्ठाईस से कम अट्ठाईस, यहाँ पे आपका हो जाएगा चौदह, चौदह में यहाँ से जो आ जाएगा छः, और आपके ऑप्शन में जो डी नंबर है वो बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है बेटा, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब बेटा यहाँ पे दिया गया है एक भाग के प्रश्न में एक विद्यार्थी को छत्तीस के बदले तिरसठ से भाग के रूप में लेता है, उसका उत्तर चौबीस था, सही उत्तर क्या होगा? ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए जो बेटा भाजक गलत लिखा जाता है वो हमेशा ऊपर लिखिएगा, जो सही भाजक हो उसको हमेशा नीचे लिखिएगा। तो बेटा हम लोग क्या करेंगे बेटा, यहाँ से ये आप जो विद्यार्थी को छत्तीस के बदले तिरसठ किया गया है, मतलब जो भी भाजक गलत लिखा जाएगा या जो भी यानी निकालते हैं उसको हमेशा ऊपर लिखिएगा। क्या करना है, ऊपर लिखना है। और जो भाजक बिल्कुल बेटा सही से चौबीस से भाग देना उसको हमेशा नीचे लिखना है। क्या करना है, नीचे। जिस भाजक को सही भाग देना था उसको हमेशा नीचे लिखेंगे। तो बेटा इसको काटेंगे बारह से, बारह दूनी चौबीस, बारह हैं छत्तीस, ये बेटा कट जाएगा। यहाँ से ये बेटा कट जाएगा आपका। भाजक कौन सा सही था यार, इधर छत्तीस से गुणा करने बारह, ये छत्तीस ऊपर लिखना चाहिए, छत्तीस भाजक सही है यार, रुको काट के बता दे उसमें, ये ये तो बंद कर दिए है ना। आए तो बेटा इसमें देखो ये वाला भाजक अगर इसको लिखेंगे तो बेटा गलत हो जाएगा, क्योंकि हमको ये संख्या सही है। तो हम लोग क्या करेंगे, हमेशा जो सही भाजक होगा वो हमेशा क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे। तो देखो उत्तर कितना था, चौबीस, तिरसठ से भाग दिया गया, ये छत्तीस, ये हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, बारह हैं छत्तीस, ये बेटा काटेंगे तीन दूनी छः, तीन एकम तीन और इक्कीस दूना बयालीस, जो आपका सही उत्तर आ जाएगा वो आपका यहाँ से हो जाएगा। ठीक, तो बेटा इतनी बात समझ पाए। हमेशा सही भाजक आप नीचे लिखिएगा, जो भी गलत आया है उसको आप ऊपर लिखेंगे। ठीक, इतनी बात समझ पाए बेटा। तो बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। तीन संख्याओं का योग बेटा 140 दिया गया है। पहली संख्या दूसरी संख्या से दुगनी है तथा तीसरी संख्या दूसरी संख्या से चौगुनी है, तो बड़ी संख्या क्या होगी? बेटा ऐसे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं पेपर में मिलते रहेंगे। इन क्वेश्चनों को विशेष तरीके से आपको समझना है, कुछ नहीं करना है। सबसे पहले देखो बेटा तीन संख्या है, जैसे मान लो हमारे पास ये एक, ये दूसरी संख्या, ये तीसरी संख्या, इनका जो योग दिया गया है बेटा वो 140 दिया गया है। कितना दिया गया है बेटा? 140। समझने वाली बात यह है, जैसे मान लो पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी है, पहली संख्या दूसरी संख्या के दुगनी है, मतलब इसको हम 4x मान सकते हैं, इसको 2x मान सकते हैं। पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी है, ठीक, इतनी बात समझ पाए। फिर बेटा यहाँ पे जो तथा तीसरी संख्या की चार गुनी है, तो कौन सी संख्या चार गुनी है? पहली वाली संख्या, तो बेटा इसको 1x मान लो। अब बेटा यहाँ से पूछा गया है सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? तो बेटा टोटल हमारे पास 140 दिया गया है, बड़ा वाला पद निकालेंगे तो 4x मतलब 4 को ऊपर लिखेंगे, इनका अनुपातिक योग आप नीचे लिखिएगा, 4 2 कितना हो जाएगा 6 और 1 कितना हो जाएगा 7। ये बेटा इससे काटेंगे तो सात दूनी चौदह, इसका गुणा करेंगे तो आ जाएगा 80, मतलब हमारे पास बड़ी संख्या कौन सी आ जाएगी 80। इसी प्रकार बेटा आप छोटी संख्या निकाल सकते हैं, मझली संख्या निकाल सकते हैं, बस जिसको पूछा जाए उसको आप ऊपर रखिएगा, बाकी अनुपातिक योग हमेशा नीचे लिखा जाता है, ये तो आपको मालूम ही है। तो बेटा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? डी नंबर सही हो जाएगा। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। <coughs> किसी संख्या को पॉइंट जीरो पॉइंट टू सेवन से गुणा करने के लिए कहा गया, विद्यार्थी ने 7.2 से गुणा कर दिया, इस प्रकार उसका सही उत्तर से पच्चीस सौ बानवे अधिक है, पच्चीस सौ बानवे अधिक है, तो प्रारंभिक संख्या क्या थी?
बेटा ऐसे जब भी आपके पास क्वेश्चन आ जाएँ, जब भी आपके पास ऐसे क्वेश्चन आ जाएँ तो हम लोग क्या करते हैं, मान लो संख्या बेटा यहाँ पे x थी, x में विद्यार्थी को 0.72 से गुणा करने के लिए कहा गया, लेकिन बेटा विद्यार्थी ने क्या किया इसी संख्या में, लेकिन विद्यार्थी ने इसी संख्या में 7.2 से गुणा कर दिया, 7.2 से। यहाँ पे जो अंतर आया है वो पच्चीस सौ बानवे आया है। कितना आया है बेटा? यहाँ पे जो डिफरेंस आया है वो पच्चीस सौ बानवे आया है। बेटा यहाँ पे जो डिफरेंस आया है पच्चीस सौ बानवे आया। हम लोग क्या करेंगे, इसका डिफरेंस देखेंगे, इसका डिफरेंस। तो बेटा यहाँ पे सेवन लिखेंगे, टू लिखेंगे, पॉइंट के सामने हमेशा पॉइंट आना चाहिए, पॉइंट के सामने घटाने में कोई गलती मत कीजिएगा, पॉइंट के सामने हमेशा पॉइंट आना चाहिए। ये पॉइंट आ जाएगा, ये सेवन आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा। यहाँ पे आप अपने जीरो बढ़ा सकते हैं, जहाँ पे अपना ये बेटा आ जाएगा आठ, यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह, यहाँ पे आ जाएगा चार, यहाँ पे सिक्स, मतलब अंतर जो इनके बीच का जो अंतर आ जाएगा, इनके बीच जो अंतर आ जाएगा वो इतना आ जाएगा। कितना आ जाएगा? इतना आ जाएगा। अब बेटा समझने वाली बात, अब बेटा समझने वाली बात, हमें क्या करना होता है, सिंपल सी बात, ये जो अंतर आया है इसके बराबर कर दीजिएगा। ये जो 6.4 के बराबर हमारे पास पच्चीस सौ बानवे, ये जो अंतर आया था इसके बराबर करना है। इसका वन परसेंट बराबर बेटा यहाँ से इतना कर दीजिएगा। अब बेटा यहाँ पे ये देखिएगा, ये वाला जब पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ पे दो जीरो मिल जाएंगे। हंड्रेड हंड्रेड परसेंट नहीं करना है, पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो मिलेंगे, ठीक। ये बेटा देखो यहाँ से जब हटा दिए तो इसको काटते हैं तो बेटा ये कितने टाइम में चला जाएगा, फोर टाइम में। कितने टाइम में, फोर टाइम में। आठ चौक बत्तीस, चार चौक सोलह, सोलह तीन उन्नीस, छः चौक चौबीस, एक पच्चीस, मतलब फोर टाइम दो जीरो मिल रहा है, यहाँ पे लगा दीजिएगा। मतलब संख्या में जो आंसर आ जाएगा वो बेटा आपका 400 बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। कितना आंसर हो जाएगा, 400। हम लोगों से कहा गया था किसी विद्यार्थी से इतने से गुणा करने के लिए कहा गया, लेकिन उसने इतने से गुणा कर दिया। इस प्रकार जो सही उत्तर से ये अधिक आया है।
हम लोगों ने क्या किया, इनका अंतर देख लिया, अंतर हमारे पास आया सिक्स पॉइंट अड़तालीस का। ये वाला डिफरेंस आप पच्चीस सौ बानवे के कर देना तो यहाँ संख्या 400 आ जाएगी, जो बिल्कुल राइट आंसर है, जो बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक, अब बेटा देखो ये सवाल एक अच्छे लेवल का सवाल है। अभी तक हमने सर पैरों वाले पढ़े तो हैं, लेकिन इसमें देखो थोड़ा सा भाषा का खेल है, थोड़ा सा भाषा का खेल समझ सकते हैं बेटा। जैसे सिंपल सी बात यह है, भेड़ तथा गड़िए की एक संख्या में पैरों की संख्या 16 दी गई है, पैरों की संख्या 16 दी गई थी। अभी तक के सवालों में आपको स्पष्ट कर दिया जाता था कि इतने सिर दिए गए हैं। यहाँ पे बोला गया है सिरों की संख्या पैरों की संख्या से 10 अधिक है, 10 अधिक है, तो भेड़ों की संख्या बतानी है, तो भेड़ों की संख्या बतानी है। तो बेटा यहाँ से देखो टोटल जो पैर दिए गए हैं वो कितने दिए गए हैं, 16। जो सिरों की संख्या से 10 अधिक है, जो तो सिर कितने हो जाएंगे बेटा, 10 अधिक है मतलब 6 सिर हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, 6 सिर हो जाएंगे। अब बेटा यहाँ पे देखिएगा, अगर आप अभी तक दो पैरों वाले अच्छी तरीके से निकाल सकते हैं, अगर चार पैर वाले भी निकालना चाहेंगे डायरेक्ट तो, तो भी निकल आएगा। ठीक, हम आपको दोनों तरीके इस, इस सवाल में बताते हैं, आप देख लेना। सबसे पहले आपको क्या करना है, सिरों में क्या करना था बेटा, हमेशा चार से गुणा करना था। किससे गुणा करना था, चार से। तो ये हो जाएगा छः चौक चौबीस, जितने पैर दिए गए हों उसको घटा लीजिएगा। तो चौबीस में जब ये सोलह चला जाएगा तो आठ यहाँ से बेटा जब करेंगे तो ये हमारे पास जो चार आ जाएंगे वो हमेशा, ये जो चार आ जाएगा वो हमेशा दो पैर वाले आ जाएंगे। कौन से आ जाएंगे, दो पैर वाले। इनसे ये घटाना था तो यहाँ पे आ जाते चार पैर वाले। कितने पैर वाले, चार पैर वाले। कितने आ जाते बेटा, चार पैर वाले। तो चार पैर वाले हमारे पास संख्या कौन सी हो जाती, दो। अब बेटा इसी को अगर किसी विद्यार्थी को ये सीखना है कि डायरेक्ट सर जी चार पैर वाले कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट चार, अभी दो पैर वाले तो निकाल लेते थे तो यहाँ सिरों से घटा लेते हैं। डायरेक्ट निकालने के लिए जो सिर दिए गए हों उसमें हमेशा दो से गुणा करो। किससे गुणा करो, दो से। तो छः दूनी बारह, बारह में से बेटा ये सोलह घटा दीजिएगा, बारह में से सोलह घटाएंगे तो ये हमारे पास चार बचेगा, इसमें दो से भाग देंगे तो हमेशा ये दो पैर वाले, तो ये वाली संख्या निकल के आ जाएगी डायरेक्टली चार पैरों वाले। किसकी आ जाएगी, चार पैरों वाले। किसकी आ जाएगी बेटा, चार पैरों वाली। तो इतनी बात समझ पाए, कोई समस्या बेटा यहाँ तक? अगला बेटा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
अब बेटा अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी संख्या को तीन से भाग देने पर शेषफल एक आता है। जब भागफल को दो से भाग दिया जाए तो शेषफल एक आता है। यदि प्रारंभिक संख्या को छः से भाग दिया जाए तो कितना आएगा? अब बेटा इसको देखो करने के लिए आपको क्या करना है। बेटा हमने बताया था कि आपको ऐसे सवालों को एन के फॉर्म में करना है, मतलब पहले प्लस फिर इंटू फिर प्लस, यहाँ पे जो संख्या आ जाएगी वो बेटा प्रारंभिक संख्या आ जाएगी। कौन सी संख्या आ जाएगी? प्रारंभिक संख्या आ जाएगी। अब बेटा देखो पहले हमें किसी संख्या से तीन से भाग दिया गया तो शेष एक आ रहा है, फिर भागफल को दो से भाग दिया गया तो कितना आ रहा है? एक आ रहा है। अब बेटा प्रारंभिक संख्या को निकालने के लिए हमको क्या करना होता है, इसको बेटा इसमें जोड़ देंगे। जोड़ने पे यहाँ पे तीन आ जाएगा, इसका गुणा इसके साथ करते हैं तो तीन त्रिका कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। नीचे की तरफ जब बढ़ेंगे तो प्लस का चिन्ह, मतलब यहाँ से जो प्रारंभिक संख्या आ जाएगी वो दस आ जाएगी। कितनी आ जाएगी? दस आ जाएगी। अब बेटा इसमें क्या करना था, अब क्या करना था, प्रारंभिक संख्या जो यहाँ पे निकल के आ गई वो दस आ गई। अब इसमें कहा गया कि अगर प्रारंभिक संख्या को छः से भाग दें तो छः कम छः मतलब शेष कितना बच रहा है, चार बच रहा है। कितना बच रहा है? चार बच रहा है। तो आपका जो आंसर है बेटा वो बी नंबर सही है। कौन सा सही है? बी नंबर सही है। तो बेटा आप बात को समझ पा रहे हैं, कुछ नहीं करना था, किसी संख्या को तीन से भाग देने पर शेष एक बच रहा है, हमने बचा दिया यहाँ पे। फिर देखो भागफल को आपको दो से भाग दिया जा रहा है तो शेष कितना बच रहा है बेटा, एक बच रहा है। कह रहा है प्रारंभिक संख्या को अगर हम लोग छः से भाग दें तो कितना बचेगा। तो बेटा इन सवालों को क्या करते हैं, दो एक तीन यहाँ पे जोड़ देंगे, ऐसे चलेंगे तो गुणा करना पड़ता है बेटा, नौ आ जाएगा, फिर करेंगे तो दस, प्रारंभिक संख्या दस आ जाएगी और इसमें छः से भाग देंगे तो चार शेष बचेगा। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। किसी संख्या को जब क्रमगत तीन ए, चार और पाँच से भाग दिया जाता है तो एक और चार शेष बचता है। जब क्रमिक रूप से पाँच और चार से भाग दें तो शेष क्या बचेगा। क्वेश्चन में बेटा थोड़ा सा इसको अच्छी तरीके से भाषा लिखी गई है, इसमें समझने वाली बात है, करना उसी तरीके से है बस। अब बेटा यहाँ पे समझना यह है कि पहले चार से भाग दिया गया है, फिर पाँच से भाग दिया, जो ये देखो बेटा यहाँ चार और पाँच से भाग दिया गया है, बचता कितना है शेषफल में, एक और चार शेष बच रहा है, एक और चार शेष बच रहा है। आप बेटा पहले एक लिखिएगा फिर चार लिखिएगा। बेटा हम लोग फिर वही तरीका इनको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे जोड़ना है, जोड़ने के बाद में यहाँ पे नौ आ जाएगा, इसमें इसका गुणा करते हैं हम लोग तो नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, नीचे जब आएंगे तो बेटा प्लस का चिन्ह हो जाएगा, तो यहाँ पे सैंतीस आ जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो एक्स था उसका प्रारंभिक संख्या, इसको प्रारंभिक संख्या कह सकते हैं या फिर कुछ भी कह सकते हैं, ठीक ना। इतनी बात बेटा समझ पाए। अब देखो बेटा इसमें क्या कहा गया है, थोड़ा सा क्वेश्चन में थोड़ी सी लाइन बढ़ा दी गई है। अब कहा गया है जब इसको क्रमागत पाँच और चार से भाग दें तो शेष क्या होगा। तो बेटा यहाँ से देखो सबसे पहले सैंतीस को जब हम लोग कितने से भाग दें, पाँच से भाग दें, तो यहाँ से बेटा हमारे पास सात पना पैंतीस होता है, ये बेटा सात आ जाएगा, यहाँ से पैंतीस, ये बचेगा कितना, दो शेष बचेगा। और ये जो भागफल आया है इसको हम लोग चार से भाग दें तो चार एकम चार, नीचे जो शेष बचेगा वो तीन बचेगा, मतलब दो और तीन, दो और तीन, दो और तीन हमारे पास जो है वो सी नंबर में है सही। तो आपका बेटा जो बचेगा वो दो और तीन बचेगा, मतलब ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। इतनी बात आप लोग समझ पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं बेटा। बस आपको ये जो संख्या प्रारंभिक निकली थी इसको क्रम से पहले पाँच से भाग देना था, फिर चार से भाग देना था, भागफल को हमने भाग दिया पाँच सते पैंतीस, इसको फिर चार से भाग देना था, जो यहाँ पे दो बच रहा है, यहाँ पे तीन बच रहा है, यही आंसर आपका राइट। बढ़ते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की तरफ। <coughs> किसी संख्या को क्रमशः दो, तीन और सात से भाग देने पर हमारे पास एक, एक और छः शेष बच रहा है, एक, एक और छः शेष बच रहा है। आपको बेटा क्या करना है, इनको जोड़ना है। सात छः कितना होता है, तेरह। फिर बेटा ये संख्या इधर तरफ गुणे करना है, मतलब तेरह हैं उनतालीस। फिर बेटा जोड़ना है, यहाँ पे चालीस आ जाएगा। फिर बेटा इसका गुणा इसमें करेंगे तो अस्सी आ जाएगा। और फिर बेटा नीचे की तरफ जब बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमारे पास इक्यासी आ जाएगी। ये एक्स का मान मतलब प्रारंभिक संख्या निकल के आ जाएगी। क्या आ जाएगी, प्रारंभिक संख्या निकल के आ जाएगी। अब बेटा कुछ नहीं करना था, कह रहा है कि प्रारंभिक संख्या को हम लोग कितने से भाग दें, यहाँ पे इक्यासी बेटा आ जाएगा, इक्यासी आ जाएगा। और प्रारंभिक संख्या को कितने से भाग दिया जा रहा है, बयालीस से। बयालीस से भाग देंगे तो बयालीस से कम बयालीस, यहाँ से बेटा ग्यारह हो जाएगा, नौ बचेगा, यहाँ से बेटा सात आ जाएगा, तीन, ये बच रहा है जो बिल्कुल राइट आंसर हमारे पास डी नंबर है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बेटा। बेटा चैनल पे बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नए वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहने के लिए AD SMARTCLASSES बिल्कुल यानी लाया है निःशुल्क बैच और बिल्कुल आपके लिए फ्री, और ये आपके लिए बेनिफिट रहेगा। जैसे हमारे पास पुलिस के बैच हो गए, आरपीएफ के बैच हो गए और बिहार पुलिस हो गया, दिल्ली हो गया, ssc gd के लिए, और हमारे पास चैनल, हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए आपको और सारे हिंदी के वीडियो मिल जाएंगे, रीजनिंग के वीडियो मिल जाएंगे, जीएस का वीडियो मिल जाएगा। ये समझ लीजिए कंप्लीट बैच आपको ज्वाइन करने के लिए इसमें नंबर भी लिखे रहते हैं, आप बात कर सकते हैं हमारे सीनियर सर से। Thank you.